जय हिंद, मैं हूं अरुण कुमार और आप मेरे साथ पढ़ रहे हैं भारत का भूगोल। आज का हमारा टॉपिक है WATER FALLS OF INDIA, भारत के प्रमुख जलप्रपात, और उससे रिलेटेड हम कुछ क्वेश्चन भी देखेंगे। और अगर आप इस चैनल पे वीडियो पहली बार देख रहे हैं कृष्णा क्लासेस विद अरुण पे, तो आप प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। इससे हमें एक पॉजिटिव एनर्जी मिलती है और अगली वीडियो बनाने के लिए भी हमें मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक WATER FALLS OF INDIA, भारत के प्रमुख जलप्रपात। Let's begin. देखिए, भारत के प्रमुख जलप्रपात, झरने, जलप्रपात मतलब झरने। झरना क्या होता है? जब ऊंचाई से, ऊंचाई से पहाड़ी से कहीं, ये क्या हो गया भाई, इसको मंडू कर देते हैं, यस आ गया है। जब ऊंचाई से पानी गिरता है, किसी पहाड़ी से, पहाड़ की चोटी से, पठार से जब पानी नीचे की तरफ गिरता है तो तेज़ी से गिरता है और एक, एक, एक झरना बन जाता है, उसी को हम प्रपात कहते हैं, वाटरफॉल उसी को कहते हैं। तो भारत के जो प्रमुख प्रमुख वाटरफॉल हैं, वैसे तो भारत में बहुत से वाटरफॉल होंगे छोटे छोटे, कोई मेजर वाटरफॉल तो भारत में नहीं है ऊंचा इतना, लेकिन जो छोटे मोटे वाटरफॉल हैं उनके बारे में हम जानेंगे, मेन मेन के बारे में जानेंगे। और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने ये वीडियो बनाई है। जितने क्वेश्चन, जितने वाटरफॉल्स एग्जाम में पूछे जाते रहे हैं, इसके बाहर कोई नहीं पूछा जाएगा और नहीं पूछा गया है। सबसे पहला हमारा है जोग जलप्रपात। जोग जलप्रपात जिसको हम कहते हैं महात्मा गांधी जलप्रपात या गरसोप्पा जलप्रपात या गरसोप्पा इसी के नाम है। जोग जलप्रपात, महात्मा गांधी जलप्रपात, गरसोप्पा जलप्रपात इसी के नाम है। कहाँ है जी ये? ये शरावती नदी कर्नाटक में है। कर्नाटक में शरावती नदी पे बना गया है और इसमें चार शाखाएं देखिए ऐसे, एक दो तीन चार, चार पार्ट में नीचे ज़मीन पे आता है। तो वो चार शाखाओं के अलग अलग नाम हैं, राजा, राकेट, रोरर, दाम। ये कोई नहीं पूछेगा, बस याद रखिए चार शाखाओं में आता है, राजा, राकेट, रोरर, दाम, चार शाखाओं में आता है। भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। अब यहाँ पे देखिए कुछ लोग कहते हैं kunchikal सबसे ऊंचा जलप्रपात है, कुछ लोग कहते हैं जोग जलप्रपात सबसे ऊंचा है। देखिए अगर हम केवल वाटरफॉल के लेंथ की बात करें, यहाँ से पानी गिरा और यहाँ तक आया, तो अगर हम केवल इतनी लेंथ की बात करें तो जोग जलप्रपात की लेंथ ज़्यादा है। लेकिन अगर कितनी ऊंचाई से गिर रहा है, कितने लैटिट्यूड से गिर रहा है, हाइट से गिर रहा है, तो kunchikal जलप्रपात ज़्यादा हाइट से नीचे गिरता है। तो ऊंचाई पे स्थित है kunchikal और ऊंचा है जोग जलप्रपात। और एग्जाम में दोनों में से एक ही ऑप्शन रहेगा, जब दोनों रहेंगे तो आप देखिएगा कि आपको किस तरफ जाना है। जोग जलप्रपात, महात्मा गांधी जलप्रपात, गरसोप्पा जलप्रपात इसी का नाम है, शरावती नदी कर्नाटक में है। धुआंधार जलप्रपात मोस्ट इंपोर्टेंट, धुआंधार जलप्रपात मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी पे है, मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी पे है, जबलपुर नामक स्थान पर, जबलपुर डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश नर्मदा नदी पे है। और संगमरमर की चट्टानों से जब पानी गिरता है तो धुआं जैसा उड़ता है और बहुत ही सुंदर रमणीय दृश्य, मनोरम दृश्य बन जाता है। उसका नाम है धुआंधार जलप्रपात। अगला हमारा हुंडरू जलप्रपात। देखिए डा से ड, डा से ड, हुंडरू झारखंड, डा से डा मिला दीजिए। हुंडरू जलप्रपात कहाँ है? स्वर्ण रेखा नदी पे रांची के निकट झारखंड में है। स्वर्ण रेखा नदी पर रांची के निकट झारखंड में। यहाँ पे मैंने मैप इसलिए नहीं बनाया क्योंकि ये सारी नदियों के बारे में और झरनों के बारे में हम जब इंडिविजुअल रिवर्स पढ़ रहे थे तो वहाँ पे हम डिस्कशन कर चुके थे। यहाँ पे हम केवल झरनों का डिस्कशन कर रहे हैं। हुंडरू डासेडा मिलाइए, झारखंड में है, रांची के निकट स्वर्ण रेखा नदी पर। doodhsagar, देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट, अगर आपने चेन्नई एक्सप्रेस मूवी देखी है तो उसमें जो झरना दिखाया गया है वही है doodhsagar जलप्रपात, मांडवी नदी पर है। मांडवी नदी को लाइफ लाइन ऑफ गोवा भी कहते हैं। मांडवी नदी, doodhsagar जलप्रपात, दूध सागर जैसा दिखाई देता है। हमारी वीडियो के स्टार्टिंग में जो ये जलप्रपात है ये doodhsagar जलप्रपात, ये देखिए यहाँ से ट्रेन जा रही है। doodhsagar जलप्रपात मांडवी नदी पर है। और मांडवी नदी पर भी कौन से घाट में है? भेड़ा घाट में, ये भी एग्जाम में पूछ लेता है कौन से घाट में है doodhsagar जलप्रपात। मांडवी नदी पर भेड़ा घाट में है। और कहाँ पे? कर्नाटक और गोवा की सीमा पर है। गोवा में ही बोल सकते हैं आप, कर्नाटक और गोवा की सीमा पर है doodhsagar जलप्रपात। kunchikal जलप्रपात भारत का सबसे ऊंचाई पर स्थित ऊंचा जलप्रपात है, कर्नाटक में है, 445 इसकी हाइट है और बराही नदी पर है, बराही नदी पर है। देखिए हमारे आयोग के हिसाब से सबसे ऊंचा जलप्रपात kunchikal जलप्रपात है, लेकिन waterfalls, world waterfalls database के हिसाब से जो भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है वह नोहकालिकाई। नोहकालिकाई कहाँ है ये? ये मेघालय में। देखिए एग्जामिनर ऐसे ही क्वेश्चन पूछता है जो कंट्री जिन पे कुछ अपवाद कंट्रोवर्सी चल रही होती है, तो अभी एग्जामिनर इसी को पूछता है बार बार, ये जलप्रपात कहाँ है। नोहकालिकाई मेघालय में होती है बहुत सारी बारिश और बारिश में जमती है काई। नोहकालिकाई कहाँ पे है? खासी की पहाड़ियाँ। खासी की पहाड़ियाँ कहाँ है? मेघालय में है। और कौन सी नदी पे है? किनसी नदी पे है। देखिए देखते हैं, kunchikal जलप्रपात भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, कर्नाटक में है, बराही नदी पर है। नोहकालिकाई खासी पहाड़ी मेघालय में है, किनसी नदी पर है। लॉन्ग सियोंग जलप्रपात ये भी खासी की पहाड़ियों पे है, चेरापूंजी के पास। खासी की पहाड़ियाँ एक ही जगह हैं, पूर-, ये पश्चिमी खासी की पहाड़ियों में है, ये पूर्वी खासी की पहाड़ियों में है, दोनों ही मेघालय में है। कौन कौन से? नोहकालिकाई और लांग सियांग जलप्रपात। और अगर मैं एग्जामिनर होता तो मैं इन दोनों को ही पूछता। नोहकालिकाई, लांग सियांग जलप्रपात कहाँ है? मेघालय में है। kunchikal जलप्रपात बराही नदी कर्नाटक में है। shivsamudram जलप्रपात मोस्ट इंपोर्टेंट, कावेरी नदी पर है shivsamudram जलप्रपात, कर्नाटक में ही है, मैसूर जिले में। मैसूर जिले कर्नाटक में है, कावेरी नदी पे shivsamudram जलप्रपात। और वाटर वॉल्यूम कितना ज़्यादा झरने में पानी है उसके हिसाब से सबसे बड़ा है, वाटर वॉल्यूम के हिसाब से सबसे बड़ा झरना है भारत का shivsamudram जलप्रपात। देखिए वाटर वॉल्यूम के हिसाब से पूछे तभी लगाइएगा, सबसे बड़ा पूछे तो jog waterfall, सबसे ऊंचा पूछे तो, सबसे ऊंचा पूछे तो सबसे ऊंचा मैंने क्या बताया आपको, kunchikal जलप्रपात।
एशिया की पहली जल विद्युत परियोजना बनाई गई थी 1902 में, इसी इसी झरने पर बनाई गई थी। किस पे? शिव समुद्रम जलप्रपात पे ही बनाई गई थी एशिया की पहली जल विद्युत परियोजना 1902 1902 में। कावेरी नदी पर है, कर्नाटक में है, वाटर वॉल्यूम के हिसाब से सबसे बड़ा है। एशिया की पहली जल विद्युत परियोजना बनाई गई थी शिव समुद्रम जलप्रपात, कावेरी, कर्नाटका। गोकक जलप्रपात, गोकक जलप्रपात देखिए कुछ लोग इसको बोलते हैं गोकक नदी पर है, कुछ लोग बोलते हैं घटप्रभा नदी पर है। जो भी क्वेश्चन में हो उस पर टिक कीजिएगा। दोनों ही कृष्णा की सहायक नदियां हैं, गोकक और घटप्रभा। उस पर है गोकक जलप्रपात। कर्नाटक में है बेलगाम के पास, बेलगाम में एक डिस्ट्रिक्ट है कर्नाटक, कर्नाटक में एक डिस्ट्रिक्ट है बेलगाम, और वहीं पे है कर्नाटक में बेलगाम में कृष्णा की सहायक नदी पर है, घटप्रभा नदी या गोकक नदी पर है गोकक जलप्रपात। चित्रकूट जलप्रपात इंपॉर्टेंट, देखिए चित्रकूट का नाम सुनते ही आप यूपी चले जाएंगे और टिक कराएंगे कि यूपी में है। इसका यूपी से कुछ लेना देना नहीं है, चित्रकूट वाला यूपी वाला चित्रकूट नहीं है ये, ये बस्तर में है, बस्तर का पठार छत्तीसगढ़। तो चित्रकूट जलप्रपात जो है बस्तर का पठार छत्तीसगढ़ में है। इंद्रावती नदी, इंद्रावती मैंने आपको बताया था गोदावरी की सहायक नदी है, इंद्रावती को बस्तर की लाइफ लाइन भी कहते हैं। इंद्रावती नदी पर ही है बस्तर में, छत्तीसगढ़ में चित्रकूट जलप्रपात, और इसे भारत का नियाग्रा फॉल, भारत का नियाग्रा जलप्रपात भी कहते हैं। और आप मुझे कमेंट में करके बताइए कि नियाग्रा जलप्रपात कौन से देश में है। गोकक जलप्रपात गोकक नदी पर, जो कि कृष्णा की सहायक नदी है, कर्नाटक बेलगांव में है। चित्रकूट जलप्रपात उत्तर प्रदेश में नहीं है, छत्तीसगढ़ में है, बस्तर के पठार में, इंद्रावती नदी पर है। इंद्रावती जिसे लाइफलाइन ऑफ बस्तर भी कहते हैं, उसे भारत का नियाग्रा जलप्रपात भी कहते हैं। ऐसे पूछता है कि भारत का नियाग्रा जलप्रपात किसको कहते हैं? चित्रकूट जलप्रपात। मून मुट्टी जलप्रपात, मीन माने मछली, मुट्टी का मतलब मुझे पता नहीं, लेकिन इस, इस जलप्रपात में आके मछली नहीं तैर पाती, ऐसा माना जाता है। मीन मुट्टी जलप्रपात वायनाड डिस्ट्रिक्ट केरला में है। वायनाड बहुत ही चर्चा में रहता है न्यूज़ में, बताइए वायनाड चर्चा में क्यों रहता है। मीन मिट्टी जलप्रपात वायनाड डिस्ट्रिक्ट केरला में है। मीन मुट्टी, कपिल धारा, पुनासा, मधार और अब धुआंधार भी मैं आपको बता चुका हूँ, ये चारों ही मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी पे हैं। कपिल धारा जलप्रपात, धुआंधार ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। कपिल धारा जलप्रपात, पुनासा जलप्रपात, मधार जलप्रपात, ये सब नर्मदा नदी मध्य प्रदेश में है। कूने जलप्रपात, कूने है पुणे, पुणे के पास है कूने, ठीक है, पुणे कुने, पुणे कुने, कूने जलप्रपात पुणे लोनावाला, लोनावाला में है कूने जलप्रपात। लोनावाला का है महाराष्ट्र में, पुणे के पास। कूने जलप्रपात लोने वाले पुणे महाराष्ट्र। चुलिया जलप्रपात, ये इंपॉर्टेंट है, चुलिया जलप्रपात, चुलिया जो है वो चंबल नदी पे है, जैसे चुलिया जैसे चंबल, चंबल नदी पे है चुलिया जलप्रपात। और चंबल नदी पे भी कहाँ है? राजस्थान में। चुलिया नदी पे एक जलप्रपात है, चंबल नदी पे चुलिया जलप्रपात, चुलिया नदी पे नहीं, चुलिया जलप्रपात का नाम है, चंबल नदी पे राजस्थान में है। मीनमुट्टी केरला, कपिलधारा, पुनासा, मधार नर्मदा मध्य प्रदेश, पुणे पुणे महाराष्ट्र, चुलिया चंबल नदी राजस्थान। कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। सूची एक और सूची दो को सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। ठीक है, चुनते हैं। देखिए doodhsagar जलप्रपात कहाँ है? देखिए मैंने बताया था मांडवी नदी पर है, है जी, गोवा में। तो जी गोवा में मांडवी है, देखो ए के साथ चार जाएगा, ए के साथ चार कहाँ जा रहा है? ए और बी दो में जा रहा है, मतलब नीचे के दोनों तो गलत हो गए। ओके, अब हम चलते हैं, कुछ और पता है हमें इसमें? डुडुमा, डुडुमा, डुडुमा हमें नहीं पता कौन सी नदी पे है। ठीक है, गोकक, गोकक हमने पता था, पढ़ा पढ़ा था कि गोकक जो है गोकक नदी पे भी बोलते हैं और घाट प्रभा नदी पर भी बोलते हैं। तो जो है सी के साथ एक जाएगा, सी के साथ एक, देखिए सी के साथ एक इसमें जा रहा है। मेथड ऑफ एलिमिनेशन से हमारा आंसर हो गया ए। और बाकी हम देख लेते हैं जोग जलप्रपात शरावती है तो बहुत सिंपल है, यानी कि डी के साथ तीन जाएगा। दो तो हमें पता ही थे, देखिए doodhsagar मांडवी नदी पर है, ए के साथ चार जाएगा और डी के साथ तीन जाएगा, डी के साथ तीन, ए के साथ चार, ए में जा रहा है, तो इसका आंसर हो गया ए। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन से युग्म सुमेलित नहीं है? कौन सा गलत है, कौन सा सुमेलित है? देखिए क्वेश्चन को सही से पढ़िएगा, है या नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है, कौन सा सही है? कपिल धारा जलप्रपात, जोग जलप्रपात, शिव समुद्रम जलप्रपात। बताइए देखिए कौन सा कहाँ पे है जी, कौन सा सुमेलित है? शिव समुद्रम जलप्रपात कावेरी, बिल्कुल सही बात है। जोग जलप्रपात शरावती नदी पे भी बिल्कुल सही बात है। कपिल धारा जलप्रपात, कपिल धारा जलप्रपात जो है जी ये गोदावरी नदी पर नहीं है, कपिल धारा गोदावरी पर नहीं है। जोग जलप्रपात शरावती पे है, शिव समुद्रम कावेरी पे है। तो दो और तीन सही हो गए, तो केवल दो और तीन सही है। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? अभी नहीं है पूछ रहा है, कौन सा गलत है? शिव समुद्रम जलप्रपात कावेरी नदी पे सही है, चुलिया जलप्रपात चंबल नदी राजस्थान सही है, जोग जलप्रपात कृष्णा पे नहीं है, नहीं है, जोग जलप्रपात शरावती पे है, धुआंधार जलप्रपात नर्मदा मध्य प्रदेश सही है, तो सी इसमें सुमेलित नहीं है। आंसर हो गया इसका सी। निम्नलिखित में कौन भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है? kunchikal भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। चित्रकूट जलप्रपात स्थित है, देखिए मैंने बोला था चित्रकूट जलप्रपात जो है चित्रकूट में नहीं है, वो बस्तर में है। चित्रकूट या चित्रकूट जलप्रपात बस्तर में है। बस्तर कौन सी नदी पे है बताइए कमेंट करके। इंद्रावती नदी, झारखंड कि छत्तीसगढ़? छत्तीसगढ़। बस्तर छत्तीसगढ़ में है, झारखंड में नहीं है। बस्तर का पठार यहीं पे है, दंडकारण्य। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो होती है एंड। अगली वीडियो हम बनाएंगे, किस पे बनाएंगे अभी डिसाइडेड नहीं है। तब तक अपना ख्याल रखें, खुश रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और पढ़ते रहें। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें, उससे हमें एक मोटिवेशन मिलता है। जय हिंद, जय भारत।